Hello दोस्तों, welcome to our YouTube channel. मैं हूं इस चैनल का होस्ट और आप सभी का दोस्त, और आप देख रहे हैं हमारा अपना यूट्यूब चैनल data tuition. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग हमारा क्लास 8 का लेसन 1 the wind cap को डिस्कस करने वाले हैं और इस स्टोरी the wind cap के ऑथर है जैन योलेन। दोस्तों, हम लोग इस स्टोरी को अच्छी तरीक़े से हिंदी में लाइन बाय लाइन समझें उससे पहले चलिए राइटर के बारे में थोड़ा देख लेते हैं, जिससे अगर एग्ज़ाम में राइटर से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आ जाए तो हम लोग उसे छोड़े नहीं। जैन योलेन का पूरा नाम है जैन हयाट योलेन। इनका डेट ऑफ बर्थ यानी DOB है 1939। She is an American author as well as editor of folklore. दोस्तों, इन्होंने fantasy, science fiction and children's book लिखी है। इन्होंने करीबन 280 बुक्स लिखी है और इनकी अगर कुछ फेमस वर्क्स, नोटेबल वर्क्स के बारे में बात की जाए, the Holocaust novella and the Devil's Arithmetic कुछ फेमस वर्क्स हैं। दोस्तों, इनकी जो पॉपुलर शॉर्ट स्टोरी है उनमें से एक आपके सिलेबस में दी गई है the wind cap, जो कि आप पढ़ रहे हो। तो दोस्तों, हमने जैन योलेन के बारे में देख लिया, उसे अच्छी तरीके से जान लिया। अब चलिए इस स्टोरी को अच्छी तरीके से देखते हैं। There was once a lad who wanted to be a sailor, but his mother would not let him go to the sea. एक समय एक लड़का था जिसको सेलर बनने का बहुत इच्छा था, पर उसकी मम्मी की इच्छा नहीं है कि वो सेलर बने और सी में जाए। Child, what do you know of sailing, she would say. उस लैड, उस बॉय की मम्मी कहती है उसे कि बच्चे, तुमको भी सेलिंग के बारे में पता ही क्या है, अभी तुम सेलिंग के बारे में उतना कुछ नहीं जानते। You are a farmer's son, you know the turn of the seasons and the smell of the soil, but you do not know the sea. वो कहती है अब कि तुम एक किसान के बेटे हो, तुम्हें सीज़न का चेंजेस कब वो बदलता है, कौन से क्रॉप लगाना है कौन से सीज़न में, ये सब चीज़ तुम अच्छी तरीक़ा से जानते हो। तुम सॉइल के स्मेल से उसकी फर्टिलिटी को अच्छी तरीक़ा से पता कर सकते हो, पर तुम सी के बारे में कुछ नहीं जानते, तुम्हें सी का कोई भी आइडिया नहीं है। Now the boy whose name was John had always obeyed his mother. अब यहाँ पे वो लैड, वो लड़का का नाम जॉन था, वो अपनी मम्मी की हमेशा बात मानता था, आज्ञाकारी पुत्र था। So he went about his farm, work with a heavy heart, but did not again mention the sea. तो उसकी वजह से अपनी मम्मी की बात सुनते हुए वो वापस से फार्म की ओर निकल जाता है, भारी मन से, भारी दिल से काम पे जुड़ जाता है, काम करने लगता है और फिर से दोबारा से कभी भी सी में जाने की बात नहीं कहता है।
One day he had been walking behind the plough. एक दिन वो प्लग के पास से यानी हल के पास से गुजर रहा था, क्योंकि वो किसान का बेटा था तो उसके चारों ओर ऐसे ही इंस्ट्रूमेंट रखे होंगे। He all but ran over a tiny green turtle on a clod of dirt. तभी वो देखता है कि मिट्टी में एक जो टर्टल है वो गंदा हो गया है, उसे चलने में वहाँ दिक्कत हो रहा है, उसकी वहाँ पे जान जा सकती है। तो वो क्या करता है, दौड़ के उस टर्टल के पास जाता है उसे बचाने के लिए। He picked the turtle up and set it on his head where he knew it would be safe. वो क्या करता है, उस टर्टल को उस मिट्टी से उठा लेता है, उसे अपने सर पे रख लेता है, क्योंकि वो जानता है कि अगर टर्टल को अपने सर पे रख लेगा तो टर्टल उसके सर पे सेफ रहेगा, उसे कोई भी परेशानी नहीं होगी।
When he was done with plucking, John plucked the turtle from his head. और जब जॉन का काम खत्म हो जाता है उसके खेत में, तो वो क्या करता है, उस टर्टल को अपने सर पे से उतारने लगता है। To his utter surprise, he found that it had turned into a tiny green fairy man that stood upon his palm and bowed. जब वो उतारता है तो अचानक से वो देखता है आश्चर्य के साथ कि वो टर्टल एक फेरी मैन बन जाता है, छोटा सा ग्रीन कलर का फेरी मैन बन जाता है, जो कि उसके पाम यानी कि उसके हाथ की हथेली पे खड़ा रहता है अपना सर झुकाए हुए। I thank you for your kindness, tell me your heart's desire and I will grant you for saving my life, said the fairy. अब यहाँ पे वो टाइनी ग्रीन फेरी मैन जो रहता है वो उसका शुक्रिया अदा करता है, बोलता है कि तुम्हारी इस दयालुपन के कारण मेरी जान बच गई, तो मेरे दिल से इच्छा रहेगी कि तुम मेरे सामने कोई अपनी इच्छा बताओ जिसे मैं पूरा कर सकूं, क्योंकि तुमने मेरी जान बचाई है। John bowed back but said nothing. तो जॉन भी क्या करता है, वापस से सर झुकाते हुए उसे रिस्पेक्ट देता है, पर कुछ कहता नहीं है, क्योंकि वो अपने दिल की बात उसे बताना ही नहीं चाहता था, क्योंकि उसकी मम्मी ने उसे सेलिंग करने से मना कर दिया था। Although his heart yearned to go out to the sea, he did not express his wish. जबकि उसका जो दिल था उसके अंदर एक बहुत बड़ी इच्छा थी कि वो सेलिंग करे, सी में जाए और सी को देखे, पर फिर भी वो अपनी इस बात को उस ग्रीन फेरी मैन के सामने नहीं बताता है, नहीं रखता है। The green fairy man could read a heart easily, so he said, I see you wish to go sailing. यहाँ पे वो जो ग्रीन फेरी मैन रहता है वो उसके दिल की बात को बहुत ही आसानी से पढ़ लेता है और बोलता है कि मेरी इच्छा रहेगी कि तुम सेलिंग ज़रूर करो, सेलिंग पे ज़रूर जाओ।
John's face answer for him. जब वो ऐसा बोलता है तो जॉन खुश हो जाता है और उसके चेहरे में भी झलकता है कि उसको सेलिंग करने की बहुत इच्छा है और उसे अभी भी मन है कि वो सेलिंग करे। तो दोस्तों इसी के साथ हमने फर्स्ट पार्ट कंप्लीट कर लिया है। बाकी का जो बचा हुआ है सेकंड पार्ट और थर्ड पार्ट हम लोग सेकंड वीडियो और थर्ड वीडियो में कंप्लीट करेंगे। तो आज के लिए इतना ही दोस्तों। अगर आपके कोई डाउट्स है, क्वेरी है तो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके हमें ज़रूर बताएं। चैनल पर नए आए तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें जिन्हें इन वीडियो की ज़रूरत है। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों, फिर मिलेंगे आपसे अगले नेक्स्ट नई वीडियो में। तब तक के लिए स्टे ट्यून, स्टडी हार्ड। जय हिंद, वंदे मातरम।